इवरी वरी गूड इवरी गूड इवनिंग शभी का स्वागत है जितने लोग भी आते जाएं बर कमेंट के माध्यम से बताते जाएं कि I am audible to you मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है वरी वरी गूड इवनिंग शभी का स्वागत है बहिया देखे मेरा नाम आसीज पाठक है मैं और आप आप लोगों को जेसी ये के लिए कंप्यूटर पढ़ाऊंगा जैसे मैंने यूटूब पे कंप्यूटर के स्लिबस के बारे में डिसकस किया था वैसे ही हम क्लासे स्टार्ट करेंगे बाई जितने लोग भी क्लास में एक बार कुस्तो जब आप दो कमेंट करिए प्लीज एक बार आप लोग कमेंट करें फिर क्लास को स्टार्ट करेंगे कोई प्रॉब्लम कोई दिक्कत कमेंट में कोई इसू आ रहा हो तो बताईए मिहिर जी लेप्टॉप पे क्लास देख सकते हैं विदिन टू डेस फोर डेस का वेट करिए मैंने बोल दिया है ठीक है टेकनिकल टीम को कि रीडाइरेक्ट कर दिया जाए अभी जो पूराना एप था वो चला था लेकिन अभी कुछ दिन में आपका मंडे तक आप वेट कर लिजे मंडे से आप लेप्टॉप पे जहां आप जन करें वहाँ देख सकते हो चलिए सब कुछ क्लियर है गुड इवनिंग गुड इवनिंग शभी का श्वागत है वेरी गुड इवनिंग भाई सभी को अविनास जी खुश रही है वीडियो डाला है कि कैसे करें तैयारी वहाँ पे आपको मैक्समुम चीजे कुछ बच्चों के RTI के थुरू जो मिली थी वो मैंने वहाँ पे बता दिया गया है कुछ और चीजे हमने RTI के थुरू पूछा है जैसे हमें जबाब मिलेगा हम आप लोगों के सामने वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताएंगे हाँ पूर्णिमा जी अगर लाइव आप नहीं देख पाती हूँ तो यही वीडियो प्रोसेस होके आपके recorded पार्ट में चली जाएगी सराज कंप्यूटर की क्लास है या हिस्ट्री का है चंधन जी आएसा है जो क्लास लगाने वाला है उन्होंने थोड़ी गरबर कर दिया मिरतुंजे जी खुश रही है मस्त रही है स्वस्त रही है एक्चुली कंप्यूटर लिखना उसने भूल गया तो मैक्सिमम बच्चे यह सोच रहे होंगे और मैंने आपसे जब स्लेबस डिसकसन किया था उसी समय कहा था कि हम वेडनेज दे को रात्रियाट बज़े से क्लास को स्टार्ट करेंगे तो एक्चुली आज क्या है हिस्ट्री और जनेरेशन है हिस्ट्री और जनेरेशन किसका है हिस्ट्री और जनेरेशन की जो बात मैंने लिखा था वहाँ पे वो कंप्यूटर लिखना भूल गया ठीक है आगे तो कंप्यूटर के हिस्ट्री के बारे में और उसके जनेरेशन के बारे में evolutions के बारे में discuss किया जाएगा अभी मैंने कुछ भी ऐसा जरूरी नहीं बताया बस हाई हेलो आप लोगों का हाल चाल ले रहा था ठीक है देख रहा था कितने लोग live पढ़ने आ रहे हैं ये संख्या बल और बढ़नी चाहिए admission इतने हो गए हैं और सिफ class लेने इतने आते हो फिर कहते हो सर लाइव नहीं recorded मिल लाइए तो live interaction जरूर रखो एक बार तो बाकी जो बात चीत होगी वो बाद में करेंगे class को continue करते हैं ठीक है बाते तो बहुत होती है जो notes आपको मिल जाएगा notes पर जादे focus नहीं होना है कुछ चीजे मैं पूछूँगा आप लोगो को कितना computer आता है कितने लोग computer background से हो जलदी से हाथ उठा करके बता हो कितने लोग यहाँ पर computer background से हो सबसे पहला कि what is computer ये बचपन से जब भी आप कहते होगे कि class 5 में जब घर पे कोई आता है रात रिस्तदार तो आपसे कहता अच्छा क्या क्या पढ़ते हो यह पढ़ता हूं जाने का computer भी पढ़ते हो तो कहएगा अच्छा computer what is computer ठीक है तो ऐसा कुछ मैं नहीं पढ़ाने वाला हूं और यहसा कुछ आपके exam में नहीं आने वाला है ठीक है जन्नल अपने knowledge के लिए जान लो कि computer क्या है एक electronics device है क्या है यह electronics device है ठीक है और इसका जो computer word है वो latin word एक latin word होता है जिसका compute होता है इस compute latin word से इसको बनाया गया और इसका मतलब होता है calculation क्या होता है calculation होता है ठीक है तो आप समझ गए कि actually computer जो है वो basically calculation के लिए ही बनाया गया compute एक latin word है जिसका मतलब calculation होता है मुझे computer का c भी नहीं आता है एक ताजी वो लई है हम है अच्छा bca graduate है मिहीर जी क्या आप हमसे और किसी भी इस course से जुड़े हैं मिहीर जी क्योंकि bca btec वाले बच्चे हमसे काफी course में अभी में computer operator पढ़ा रहा हूँ वहाँ पर मैंने programming और बाकी सब चीजे data structure खतम किया काफी बच्चे वहाँ technical वाले जुड़े हुए है electronics device है जिसका काम क्या होता है यह क्या करता है data को instruction में convert करता है एक तरह से बोला जाए एक electronics device which convert data into information instruction नहीं data को information में convert करता है अब कुछ चीजे यहां पर ध्यान रखो कि मुझे यह बताओ data क्या होता है और information क्या होता है यह चीज़े clear होना बहुत जरूरी है instruction क्या होता है तो basic सी चीज़ें है भाई देखो instruction क्या होता है कोई भी command जो है जो भी command आपने दिया ठीक है वुसी को instruction बोला जाता information क्या होता है organized collection of data ठीक है organized collection of data ही क्या होता है आपका information होता है जो एक meaningful ठीक है कुछ meaningful आपसे उसका अर्थ निकले जो आपका data है उसको organize करके एक meaningful अर्थ निकले उसी को आपको क्या कहा जाता है information कहा जाता है sir I can do BCA it's good or not what is benefit तनू जी देखिए BCA करना ना करना वो depend करता है वो आपका field of interest कहां है क्या आप देखो suppose करो यहां पर अभी क्या है कि नॉर्थ इंडिया में मैं साउथ इंडिया की बात करूं कि जो BCA graduate है ठीक है वो कहीं नहीं उनका यह मकसद नहीं है कि मुझे government job में जाना है BCA graduate हुए चाहे BTEC, CS and IT हुए नॉर्थ इंडिया के जो student है क्योंकि नॉर्थ इंडिया में कहीं भी आपका software hub नहीं है धीरे धीरे development हो रहा है जैसे NOIDA हो गया ठीक है वो आपका क्या है software hub बनने वाला है ठीक है तो वहाँ जितना job recruitment है उतना तो हो जाता है maximum आपका जो software रहाप electronics सब बोला जाता हो बैंगलूरू है तो उस side के बच्चे चले जाओ करनाटक हो गया वहाँ के जो बच्चे हैं आपके हाइदराबाद के तो वहाँ पे आपका क्या है maximum उनका जो एक तरह से बोला जाए वो कहा है software industry कि तरह अच्छा attractive package मिलता है हाँ BCA वाले चाहे बीटेक वाले दोनों में थोड़ा सा अंतर होता है ठीक है बीटेक का जहाँ starting package 3.2 से start होता है वहीं पे BCA वालों का 2.8 से start होता है ठीक है basically यह डिपेंड करता है कि आपका field of interest किदर जाना है यहां government job में कुछ specified जो आपके job आते हैं वो कहीं ने कहीं technically specified job आता है जैसे BCA वाले कहाँ eligible होंगे अभी जब teacher computer की vacancy आएगी मुझे तुम लोग leak से start आ रहे हो ठीक है computer की vacancy आएगी वहां पे कहीं ने कहीं आपको applicable माना जाएगा computer operator है रही है उसमें BCA कहीं ने कहीं eligible होता है ASI जो vacancy आई थी SI आई थी उसमें होता है तो वो depend करता कि आपका field of interest उदर है या नहीं है अब जैसे कुछ जगह आपको benefit यह मिल जाता है कि अभी government के थुरू कई जो आपके PCS और यारो कराती हूं वहां पर BCA हुआ बीटे हुआ इनको applicable मांगा गया है ओ लेवल के तो वहां और यारो के जो post होता है administrative post वहां के लिए आप applicable होगे ठीक है तो म ठीक है बाद में देख सकते हुआ अब मगर मुझसे ऐसे सवाल ना पूछो कि भटक जाओ बाद में आप सब एकठा कर लेना जो भी ऐसे सवाल है उसके लिए मैं special discussion रखूंगा फिर वहां पर बात करेंगे अभी हमें main focus करना है अपने chapter पर ठीक है तो organized collection of data क्या करता है जो एक meaningful कहीं है कहीं वह आपको कुछ दे उसी को information बोलते हैं और data क्या होता है जब यह organized होता है तो यह अन और्गनाइज होता है यह क्या होता है और अर्गनाइजड collection of इसको क्या बोल सकते हो लेटर नंबर कुछ भी ऐसा ठीक है जिसका कोई भी और्गनाइज ना हो एकदम आ जैसे एक हो गया मैंने ए लिखा ये भी एक डेटा है ये भी लिखा ये भी डेटा मैंने सिस्टम को दिया 19 उसके बाद से दिया M A R C H 90 ठीक है फिर 92 ऐसे दिया अलग-अलग तो यह अलग-अलग क्या एक डेटा है अब यह एक सिस्टम में जाएगा प्रोसेस होगा तो यह एक information बन जाएगा तब यह आपके सामने screen पर दिखता है 19 March 1992 तो आप समझ जाते हो यह कहीं न कहीं किसी की DOB लिखी हुई है ठीक है यह किसी की DOB लिखी है तो यह हो गया आपका information और यह अलग-अलग इसको कहा दिया जाए तो यह हो गया data ठीक है यह ध्याम रखना तो यह ह समझ गए कि क्या काम करता है देखो इसका कामी होता है यूजर जो आप हूँ यूजर से data को लेता है उसे दूसरा stage क्या होता है इसका process करता है मतलब उसपे कोई ने कोई operation होगा processing क्या होती है उस पर कुछ न कुछ operation होता है जो भी होगा arrangement करेगा उस data को और उसके बाद से उसको output सो करेगा मतलब जो last का output होगा वही आपका information होगा information से ही तो आप समझ पाते होगी कहना क्या चाहता है ठीक है जो output आएगा वही information आएगा ठीक है तो user से data लिया जाता है उस पर operation होता है और फिर information basically फिर user को दे दिया जाता है हाँ notes बनाते चलो या ना बनाते चलो कल मैं upload करा दूँगा notes ठीक है वो depend करता है अब थोड़ी से computer की बात हो गई अब यहाँ ही पर हम लोग computer के characteristics के बारे में जान लगते है ठीक है characteristics क्या है computer की क्या क्या इसकी विसेस्ताएं है उसके बारे में चलो एक बार discuss कर लेते हैं सबसे पहली विसेस्ता आप सभी जानते होगे speed ठीक है भाई साहब speed में यह सबका बाप है speed और accuracy एक तरह से बात किया जाए आपसे और करूं 18 into 4 कर दो तभी भी आप कर ले जाओगे लेकिन मैं वहीं आपसे 7222 into 4 2222 कर दूं तो आप बोल जाओगे यही पे आप यही पे धावा बोल जाओगे यह तो आपको क्या होना चाहिए सकुंतला देवी हो जाना चाहिए अब ही यहाँ पर आपसे जैसे होगा ठीक है यहाँ पर इसको जैसे इस कंप्यूटर को यह कमांड दोगे तो कंप्यूटर तुरंत within a second यह आपको क्या देगा इसका तुरंत आंसर देगा और accuracy के साथ देगा तो इसी को speed कहा जाता है ठीक है इसकी speed हो गई ठीक है accuracy मैंने बता दिया कि जब भी आप user जब तक कोई गलती नहीं करेगा speed accuracy यह सब क्या है ठीक है यह सब क्या है इसके विसस्ताएं जब तक user गलती नहीं करेगा उसके accuracy में कोई impact नहीं पड़ेगा ठीक है यह ध्यान रखेगा अब आते हैं हम लोग diligence ठीक है diligence मतलब इसका मतलब बताओ diligence diligence का मतलब क्या हुआ जो बैया कभी ठके ना not tired जो कभी ठके ना ठीक है कभी यह ठकता नहीं है लागातार जब कहोगे 24 into 7 चला रहा है आप काम करते करते ठक जाओगे आपकी एक limitation है काम करने की लेकिन यह कभी भी tired नहीं होता है ठीक है यह एक property है इसकी ठीक है lot of एक तरह से बोला जाए इसके पास जो है large volume of storage है हमारा दिमाग क्या है हमावे दिमाग भी तो storage करता है लेकिन क्या हम उस storage पे आज बचपन से जो भी चीज़े सीखते आ रहे है हमारी दिमाग में ही है इतनी सी बड़ी खोपड़ी में है सब कुछ बाई साब ऊपर से और पढ़ते जाते हैं और competition बढ़ता जाता है और पढ़ते जाते हैं यह सब कहां store हो रहा है इसी में तो हो रहा है ठीक है लेकिन किसी का किसी का बहुत तेज fetching power होता है उस memory से हर चीज़े बहुत जल्दे फेज कर ले जाता है उसी कहा जाता है कुछ God gifted है computer वाला दिमाग पाया है बोलते हैं न लोग computer वाला दिमाग पाया है तो सेम चीज़े हैं यहां पर computer में क्या उसके पास जो storage capacity है उसका वो बहुत बड़ा है और जो भी आपका data है और जितना within second जो search मारो को जो data आप retrieve करना चाहते हो within a second data को आप मिल जाता है आपसे जो data आपको चाहिए जो भी आपका अलग-अलग उसमें रखे हो आपने search किया मेरी ये file कहा है तुरंट search करके दिखा देता है ये आपकी file है तो ये सब चीजें क्या है memory की है और इसमें जितना चाहिए उतने चीजें आप भर सकते हो memory में जानी सकते हो कि कितने टीवी में जेबी में सब में इसकी unit आती चली गई है अब धीरे धीरे इन सब पर बात करेंगे एक चीज storage capacity हो गई अब versatile है क्या है ये versatile कहा जाता ना कि ये किसको बोलेते है नवजदून सिद्धिकी जो है आपके वो क्या है versatile actor है इर्फान खान थे जो चले गए वो भी versatile actor थे क्यों versatile कहा जाता है कि वो हर प्रकार के acting कर ले आते थे जैसा कहोगे वैसा acting प्रफॉर्म करते थे तो ये भी versatile है जिस प्रकार का इनको टास्क दोगे वैसे ये भी काम करेगा different ठीक है behavior हर task के साथ अलग-अलग प्रकार से behave करता है ठीक है एक साथ कई task कर सकता है different different task perform करता है तो इसलिए इसको versatile किया गया है क्या करता है different task perform करता है तो ये सब चीजे कुछ न कुछ इसकी विशेस्ताएं है आगे हम थोड़ा ऐसा और बढ़ेंगे विशेस्ताएं आप लोग जान लिए अब इसके history पर बढ़ते है ठीक है history पर तो सबसे पहले इसकी जो सुरुवार्थ कंप्यूटर की कैसे आएगा दिमाग में कि कंप्यूटर का विश्कार करना है भाई जबो कंप्यूटर का मैंने बताया compute सबसे बना है और compute का मतलब होता है calculation और calculation ठीक है कौन जानेगा में लिए किसको ज़रूवत पड़ेगी जितने भी आपके mathematician होंगे उनको सबसे ज़्यादे हाँ देखो history यही करती कि जो mathematician थे उनको ज़्यादे calculation की ज़रूवत थी कहीं ने कहीं वो research work करते थे तो उनका दिमाग भाई गया कि कुछ हमारा काम हलका हो जाए तो सबसे पहले जो एक तरह से बोला जाए कि calculate करने का कोई एक तरह से यंत्र आया तो उसको क्या कहा गया abacus ठीक है कहा जाता है वैसे कोई प्रमान नहीं मिलता है कि इसका अविश्कार चाइना के द्वारा किया गया था ठीक है चाइनीज जो थे हैं अहर जगाँ चाइनीज नंबर 1 पे हैं आज भी देखो मोबाईल फोन में भी तो चाइना आपका नंबर 1 पे है तो इस्टोरेज के अपसिटी में ही आपका पूरा पूरा रिमेंबरेंस power भी आ जाएगा ठीक अभी यह आपे देखो लेकिन कुछ limitation भी है उतने विसेस्था है सबके अंदर कुछ ना कुछ प्रो और कॉंस होता है तो उसके भी कुछ ना कुछ limitations है क्या limitations है या वो computer है machine है इंसान नहीं है सोच नहीं सकता है ठीक है उसके अंदर क्या नहीं है feeling नहीं है तो लेकिन आज के 5th generation में क्या कर रहा जा रहा है कि उसके भी thinking power बनाई जा रही है जो आप robots देख रहे हैं वो क्या कर रहे हैं उनकी भी एक thinking power की programming की जाए रही है वो खुद का decision नहीं ले सकता यह limitation है लेकिन अभी 5th generation में क्या है कि कुछ ऐसे जितने भी maximum possibilities इंसान ठिंक करता है उतनी thinking की क्या हो रही है programming की जा रही है AI में artificials में ताकि जितना एक एक आम इंसान सोचता है वो सब कुछ एक machine सोच सके तो इसी को artificial और machine language कहा गया है जो आज की दुनिया में काम चलना है ठीक है अब machine को इंसान बनाने भी लोग तुले हुए ठीक है यह अब कस था जिसे कहा गया कि भाई यह चाइना में खो जा गया इसका figure में दिखा दे रहा हूं कुछ इस प्रकार से था देख लो इसमें दस यह होते थे और इसमें थोड़े थोड़े बिट्स होते थे इनी से calculation, addition, subtraction, multiplication किया जाता था इनका इस्तमाल करके तो इसके बारे बस बहुत जादे नहीं जानना है आपको उसके बाद से जो दूसरा आया वो आया जॉन नेपियर ठीक है जॉन नेपियर इस नोंने क्या क्या करता एक नेपियर बॉन्स बनाया था ठीक है कुछ यह figure दिख रहा है कि नहीं आपको नेपियर बॉन्स बनाया था figure कुछ ऐसा था detail देखो figure देख लो यह बॉन्स हड्डियों से बना था ठीक है इसमें आपकी invention किया था ठीक है अगर आप से पूछे कि logarithm के inventor कौन है तो आपके जॉन नेपियर है नेपियर बॉन्स जो आपका instrument था calculation के लिए use किया जाता था इसके थुरू हम multiply ठीक है divide किसी का cube निकालना या cube root निकालना cube या cube root यह सब कुछ square या square root ठीक है यह सब हम किस से करते थे इससे perform कर सकते थे अब इससे अगर कुछ काते हैं कि कई जगां आपके date से related चीजे आती है तो जो authentic date मिलता है वह जानो 1617 में यह नेपियर बॉन्स का अविस्कार किया गया था ठीक है एक authentic date कई किताबं में अलग अलग आपको date मिलेगा हाँ अबेकस में bits होती थी लेकिन अबेकस का कोई date नहीं है अबेकस से एक ही प्रश्ण बनता है हर एक exam में की सबसे पहला calculating machine कौन सा था तो वो आपका ancient calculating machine तो अबेकस होगा ठीक है यह द यहीं पर हुआ था decimal point का अगर बोला जाए use जो है इसी napier bones में हुआ था तो napier's bones के बारे में बस इतना ही जान लो बहुत है ठीक है यह जो थे कहां के थे Scottish थे यह mathematician थे Scottish mathematician थे स्कॉटलेंड के थे इनको Scottish mathematician बोला गया था जॉन नैपियर को और इन्हों ने ही नैपियर bones का अविश्कार किया था mathematician ही करेंगे और कौन करेगा उसके बास से भाई साब आते हैं bless pascal pascal पासकल सहाब ने pascal machine अविश्कार किया actually हुआ कि इनके जो पितासरी थे जो इनके father थे ठीक है वो text department में काम करते थे तो उनका workload जादे था calculation करने का तो उन्होंने पितासरी का जो calculating work था उसको कम करने के लिए pascaline machine बनाया ठीक है pascaline machine बनाया यह कहां के थे भाई यह आपके अगर पूस्ता है कहीं यह पूस्ता जेता है यह french mathematician थे यह french mathematician थे ठीक है ध्यान रखना पासकल साहब french के mathematician थे इन्होंने calculation basic calculation के लिए machine बनाया थी जिसका नाम था pascaline यहाँ पर आपको cylinders gears होते हैं ठीक है उस पर basis पर यह था यह figure देख लो ठीक है यह आपके gears पर काम करते थे और इनका जो basic काम था यह चार काम करता था जो basic काम होना है addition, subtraction, multiplication, और division यही basically जो काम होता है इसी के लिए इन्होंने design किया था इसके अलावा और कोई काम नहीं होता था यह ध्यान रखना इसलिए इसे wheels लगे थे, gears लगे थे उसी पर यह काम करता था इसे और क्या नाम दिया गया था इसे arithmetic machine दिया गया था इसका एक नाम और है arithmetic machine ठीक है arithmetic machine दिया गया था ठीक है और इसको एक नाम से और बोला जाता है Pascal Calculator Pascal Calculator यह सम पास्कलीन का नाम है arithmetic machine पास्कल कैलकुलेटर पिता जी के help के लिए भाई साहब पास्कल साहब ने इस पास्कलीन मसीन का अब इसकार किया बस इतना चार operation बेसिकली यह करता था addition, subtraction, multiplication और division उसके बाद से next आपका जो बना वो बना लेबनीज विल ठीक है लेबनीज विल स्टेपर्ड रेकॉनर और लेबनीज ने बनाया था यह एक तरह का mechanical calculator था इन सब चीजों को note करते रहा ना चाहिए मैं notes में सब दे दिया हूँ डिजिटल, mechanical इसका addition कैसे होगा addition यह नहीं पूछता है कि machine में addition कैसे होगा ठीक है यह सब नहीं चीजे पूछेगी जो चीजे जरूरी है वही चीजे मैं बताऊंगा कि addition कैसे होता था तो वो तो सब बहुत डीप में चले जाओगे हर एक instrument का मैं खोल खोल अगर बताऊं कि क कहां आपका data fit होता था कैसे काम करता था तो फिर दिक्कत हो जाएगी यह basically multiply और divide के लिए use होता था बस इतना ही पूछता है multiply and divide के लिए basically use किया जाता था यह machine ठीक है और इसे कहीं कहीं आपका जो year मिलता है 1673 और 1672 मिलता है यहाँ से question बना है तो आप लोग किसे आप लोग सही मानोगे तो 72 को सही मानना ठीक है यहाँ पर अगर लेबनीस का पूछे कि कभी यह आया था तो 1672 में अगर 72 ना हो तो 73 को मानना ठीक जर्मन फिलोसफर, मैथमेटिसियन सब कुछ पहले के लोग फिलोसफर, मैथमेटिसियन सब थे यह ध्यान रखना तो एक एक चीज का अगर addition बताने लगे तो वो आपको extra पढ़ना है तो वो मैं बताऊंगा मैंने addition यह सब बताया है जब computer operator वाले में पढ़ाया दीटेल में ठीक है यहाँ पर उतना नहीं है पचीज कोशन में आपका मुस्किल से एक कोशन यहां से आना है तो course oriented पढ़ाई करनी है ठीक है अभी उसके बास next जो आपके लूम मसीन ठीक है लूम मसीन आता है जिसको development जो है इसको कौन किया था इसके जो आपके inventor है वो कौन है यह पूस्ता है आपसे कि जो लूम मसीन है उसके inventor कौन है तो इन्वेंटर आपको पता है लूम मसीन के कौन है जेकोड जेकोड लूम उन्होंने ही यह मसीन क्या है कपड़े बुनने वाली मसीन देखे हो की नहीं उसी का अविसकार इन्हों ने किया था पहली दफा यहां पर एक input device का use किया गया था वो उस input device को बोला गया था punch card ठीक है punch card का use हुआ था punch card में अक्चली क्या होता था input जो भी दिया जाता था तो जहां पे आपका zero present जो होता था sir c language और pascal भी आ सकता है क्या exam में c language नहीं आएगा c language मुश्किल है बहुत ही मुश्किल है general computer awareness आएगा c language नहीं आएगा मैंने जितना syllabus discuss किया है उतना 25 question अगर एक number of question होता 50 ठीक है 80 तब मैं काता हाँ basics of programming knowledge conceptual knowledge आ सकता है ठीक है देखो जहाँ पर इस punch card में hole present थे इनको कहा गया one और जहाँ hole आपके absent थे जहाँ पर hole आपके presence थे उनको कहा गया one और जहाँ आपके presence नहीं थे absence थे hole absence थे hole उसको कहा गया zero ठीक है यह धियान रखना तो punch card के through input दिया जाता था लोग अपना input जो है इसी के through देते थे English हाँ English language में ही होगा जो आपका exam होगा सिर्फ English language में ही होगा तो बस यह धियान रखना punch card का use यहीं से हुआ सबसे पहले question आपसे यही frame होता है कि punch card का use किस machine में हुआ था तो लूम पावर लूम जो मसीन थी जेकोड लूम के द्वारा बनाई गई गई उसी में use किया गया था इसके बाद से हम आते हैं next वाले जन्रेश पे Charles Babes के द्वारा बनाया गया दो इंजन एक आपका जो बनाया गया था जिसे हम जानते हैं difference इंजन के नाम से लेकिन इसकी कुछ कम्या थी इसमें कुछ और चेंजेज वो करना चाहते थे और जो difference इंजन था इसकी बारे में ध्यान लोख लो कि जो difference इंजन था ये एक्चुली 1820 से 22 के बीच में ये तयार हुआ था ठीक है और जो analytical इंजन था वो 1837 में आपका बन के तयार हुआ अब दूनों में differences क्या हैं वो मैं आपको बताऊंगा ये English polymath or mathematician and mechanical engineer और philosopher साथ थे भाई साहब ठीक है कुछ भी कमी नहीं थे बैबेस साहां में अब इन्हों ने ही एक तरह से modern computer जो एक तरह से बोला जाए जो computer का है आज के समय में उसमें जो चीजे यूज होती है वो इन्हों ने अपने किसमें यूज किया था analytical engine में यूज किया था ठीक है जो analytical engine बनाया था इन्होंने इन्होंने integrated memory integrated memory का concept लाया था ALU arithmetic logic unit जो होता है उसका concept लाया था data flow का concept लाया था इसी वज़ा से analytical engine इन्होंने जब बनाया कहा जाता है कि इनका मन था ये कुछ जगां आपको मिलेगा कहानियों में कि Charles Babes ने difference engine बनाया लेकिन ये चाहते थे कि इसको एक programmable बनाया जाए ठीक है mathematics calculation के लिए mechanical computer बनाया था ये एक तरह से mechanical था mechanical computer था और ये भाप से चलता था इस टीम से चलता था ठीक है इस बात को ध्यान रहना इन्होंने फिर बाद में ये analytical engine बना इनलेटिकल इंजन नाइंटी एटीस अठारा सो सैंटीस में जब बना तो उससे में कुछ जनक कई जगह के प्रमान मिलते हैं कि Charles Babes साम नहीं थे लेकिन उन्हीं के basis पर जो इनके भाई थे ठीक है Henry Babes Henry Babes ने किनके साथ मिलकर लेडी लवलेक यह दाम रात रखना लेडी लवलेक ठीक है यह कौन है लेडी लवलेस ठीक है लड़ लेडी लवलेक इन्होंने और Charles Babes की कुछ थियोरी थोन इसज्स प्रस्टाहि surviving किया था की और यहां से question बन जाता था कि इन्होंने programming किया तो फर्स्ट प्रोग्रामर आपसे question पूछता है first programmer तो वह कौन होगा फर्स्ट प्रोग्रामर जो थी वो लेड़ी लवलेक थी इनका मैं चहरा आप लोगों के सामने प्रस्तुत करना है हाँ इसका नोट्स मिलेगा ये रही लवलेस इंग्लिस मैथमेटिसियन थी जिनोंने एनलेटिकल इंजन में चार्स बेबेज के साथ काम किया था लेकिन चार्स बेबेज की साथ बीच में ही मृत्ती होने के साथ के बाद हैंडरी बेबेज जो है और युएस गोवर्मेंट का इनका काफी सपोर था बेबेज को इस वज़ा से और जो एनलेटिकल इंजन बनके आया हमारे सामने वो कहीं कहीं कम्प्यूटर जो आज के समय कम्प्यूटर है उसका एक तरह से एंसेस्टन माना जा सकता है ठीक है इसी वज़ा से चार्स बैबेज को फादर आफ कम्प्यूटर कहा गया इन्होंने जो एनलेटिकल इंजन में का इसी लिए इनको फादर आफ कम्प्यूटर कहा गया यह जैनल सा कुष्चन हर एक इस ग्जाम में पूछे वाला जाना कुष्चन बच्चों वाला कुष्चन फादर आफ कम्प्यूटर कौन है चार्स बैबेज अब यहीं पर मैं एक प्रशन और पूछता हूं देखता हू mist아 लोग तुम लोग कितने पेज से फादर आफ मॉडन कंप्यूटर कौन है बता झार भाई साब होसाँ उट्टर का हमें तो लूट रहे थे लोग न हमारे यहां से तो पैसा ले जा रहे थे तो कहीं इंवेस्मेंट हो रहा था तो जब यहां इंवेस्मेंट जहां पैसा मिलेगा जादे उहां ही के लोग तो आगे पढ़ेंगे सिंपल सी बात है की नहीं यह बताओ 1837 में समझ लो क्या हो रहा था हमारे यहां हमारे के लोग भी यहां के पढ़ने की धंग से सुविधा नहीं थे यहां पर यहां से बाहर पढ़ने जाते थे तो कहां वाले तेज हो जाएंगे चलो बेबेज में भी जो पंच कार्ड इंपुड के थुरू आया था तो वही यूज इसमें भी होने लगा था पंच कार्ड इहां पर भी इंपुड के तरह यूज होता था ठीक है जल्दी से बताओ भाई फादर आफ मॉडरन कंप्यूटर सर ट्रीन पूनिमा जी बोलें ट्रीन करके कुछ है याद नहीं आ रहा है चार्स पेबेज है फादर आफ मॉडरन कंप्यूटर यह फादर आफ कंप्यूटर प्रस्न दो प्रकार से पूछेगा अगर फादर आफ कंप्यूटर पूछ रहा है तो चार्स पेबेज होंगे ठी अभी याद आया किसी को एलन टुरिंग है कि एलन क्यूरी दिया था उसी के बैसिस पर उंकी एक मसीन थी टुरिंग मसीन ठीक है उसी के बीहाब पर इंको फादर आफ मॉडन कंप्यूटर कहा जाता है चार्ल्स बेवेज नहीं है चंदन जी इस बात को याद रखना modern computer के पिता एलन ट्यूरिंग है ठीक है ट्यूरिंग father of modern computer एलन ट्यूरिंग और father of computer बेवेज सहाव है ठीक है तो lady love leg को देख लिया आपने अब आगे हम लोग जो बढ़ेंगे वो next आपका आता है tabulating machine ठीक है tabulating machine आपका बना tabulating machine को बनाने वाले थे hallrith tabulating इसको और क्या नाम दिया गया है hallrith tabulating machine hallrith सहाब ने बनाया था American scientist है harman hallrith नाम था इनका इनहीं के नाम से machine को भी जाना जाना दो नाम था, एक tabulating machine नाम था उसका एक, आपका क्या नाम था, hallrith नाम था hallrith tabulating machine नाम था ठीक है electromagnetarily ये machine था 1890 में इसका आसपास कहा गया था कि इसका अविस्कार किया गया था कुछ ऐसे दिखता था tabulating machine कुछ ऐसा दिखता था ठीक है तो सबसे इसमें जो main बात है उसको जानो कि क्या main था इसक में कुछ प्रस्ण यहां से आता है जैसे एक प्रस्ण तो यह आता है कि बाद में चल के जो ये harman hallrith साब की company थी ठीक है वो बाद में चल कर क्या इसी नाम का जो company था harman hallrith ये company बाद में क्या बन गई IBM बन गई आपकी ठीक है अब IBM का full form कितने लोग जानते हैं IBM का full form कई जगा पूछा है यहां पर भी punch card as a input क्या use होता था input की तरह पर punch card का use होता था मैं बताऊंगा punch card कहां नहीं use हुआ अभी तक punch card का use चल ला है जो आपके जेकोर्ड लूम साहम ने खो जा था वो punch card यहां पर input के परपस पर चल ला है IBM का बताऊ यह जो हर्मन होड़ित की जो company थी जो टेवलेटिंग मसीन बनाई थी वो बाद में चल कर IBM नाम से जानी जाने लगी और IBM का full form मुझे बताऊ और इस IBM को एक और नाम से जाना जाता है बिग ब्लू के नाम से जाना जाता है तो यह प्रश्न बनते हैं ऐसे यह प्रश्न बनता है कि निमलिकित में से किस company को बिग ब्लू बोला जाता है तो IBM को बिग ब्लू बोला जाता है IBM का full form क्या है International Business Machine International Business Machine है IBM को full form ते यह ध्यान रखना international business machine IBM को बोला था 1890 में tabulating machine होई और 1890 में जब पहला census हुआ था अमेरिका का ठीक है पहला census जो अमेरिका का हुआ था इसी machine के द्वारा किया गया था यह ध्यान रणा अमेरिका का पहला census 1819 में जो निकाला गया वो इसी tabulating machine के द्वारा निकाला गया तो यह भी प्रस्न पूछा है ठीक है तो 1890 में अमेरिका census की गढ़ना किस से हुई थी तो tabulating machine से हुई थी इतना हो गया अब हम आते हैं कुछ और चीजों पर बात कर लेते हैं डिसकस कर लेते हैं आगे चरके Mark 1 computer के बारे में बात कर लेते हैं कभी कभी पूछता है आपसे कि Programmable Electro Mechanical Calculator सबसे पहला Programmable Electro Mechanical Calculator कौन सा था तो वो Mark 1 computer था Mark 1 को बनाने वाले थें कौन Harvard University के Professor Harvard Icon पीके बाद में इन्होंने सोचा 1937 में Icon साम ने सोचा कि हमें एक क्या बनाना है computer बनाना है जो fully automatically computer का मतलब उस समें calculation ही होता था तो इन्होंने सोचा था कि मुझे एक calculator जो Programmable Automatical Calculator बनाना है 1937 में लेकिन ये जो हुआ 1987 में 1937 में इन्होंने सोचा लेकिन 1944 में ये Harvard Icon साम और IBM दोनों कंपनियां मिलकर आइकन साम और इन दोनों ने मिलकर इसको पूरा दिया 1944 में ये Mark I computer पूरी तरह से बन कर तयार हुआ था ये देहान रखना उसके बाद से इसकी सिरीज कही आई Mark II, Mark III, Mark IV तो ये firstly fully automatic programmable calculator था पहला automatic programmable calculator जो अगर पूछे आप से तो वो Mark I था यहीं पर कुछ अलग-अलग से बिवादित आपके क्या आजाते हैं उसी बात से Alan Turing साब आते हैं 1936 की बात है 1936 में ही Alan Turing मशीन की खोज हुई थी Turing मशीन की खोज Alan Turing ने किया था जहां पर यहीं पर concept मिला था आपका modern computer का उसके बात से अगर हम बात करें तो यहीं पर आप बढ़ेंगे हम लोग जब आप से पूछा जाता है कई जगव प्रश्न की First First electronic Digital computer For General Purpose Use General Purpose Use के लिए पहला computer कौन सा था यहां पर कई बिवादित है आप लोग हां अमेरिका के जनगरना के लिए यूज किया गया था First General Purpose Digital Electronics Computer कौन सा है Notes मिल जाएगा विकास Notes के लिए Confuse ना हो पहले इसका जवाब बताओ First Electronics Digital Computer कौन सा है सबसे फास्ट सूपर कंप्यूटर फॉंटियर यूज से का है सूपर कंप्यूटर नहीं मैं पूछ रहा हूँ मैं अभी बोलना हूँ सबसे फास्ट सूपर कंप्यूटर फॉंटियर यूज से का है अभी First Electronics Digital Computer में कुछ बिवादित चीजे हैं अलग-अलग जगा पे आपको अलग-अलग चीजे मिलेगी ABC का नाम सुने हो ABC Computer ABC Computer का जा नाम है हिंदी में लिखे अरे भाईया हिंदी में पेपर नहीं आएगा कैलेंद्र कुमार जी हिंदी में पेपर नहीं आएगा ये गलती मत करना है एटेना एटेना सौफ बेरी कम्प्यूटर अब मैं बता दूँ कि यहां पर क्या है किसको कैसे सर्याद नहीं आ रहा है सौरी चलो कोई दिक्कत नहीं एक इनवर्सिटी है ये कहीं जगा आपको मिलेगा नहीं I.O.A. इनवर्सिटी ऑफ इंजिनियरिंग इसके कम्प्यूटर साइंस डिपार्टमेंट में जब जाओगे इसकी वेबसाइट पे तो अब आपको सब कुछ क्लियर क्लियर मिलेगा मैक्सिमम जगा आपको मिलता एनियाक ठीके एनियाक पहला डिजिटल जनरल प्रपस कम्प्यूटर है लेकिन बेसिकली जो था वो एबीसी कम्प्यूटर था हाँ अभी आपने रिशब ने बोला एनियाक है क्योंकि मैक्सिमम आपको नेट पे भी सर्च मारोगे तो यही सब मिलेगा ठीक है 1937 में 1937 की ही बात है कि ABC एन्टेस ओफ बेरी कम्प्यूटर एन्टेस ओफ आई ओ डबलू ए के एक उन्वर्सिटी है ठीक है उसके जो है प्रोफेशर थे और बेरी जो था उनका चेला था यह जो था यह इंजिनेरिंग कर चुका था इलेक्रिकल से और बाज में यह मैटमेटिसियंस का स्टुडेंट था और यह प्रोफेशर थे तो गुरू और चेला दोनों लोगों ने मिलकर इस पर काम सुरू किया था ABC उसी लिए उसका कंप्यूटर का नाम दिया गया था एटेना सॉप बेरी कंप्यूटर ये डिजिटल कमप्यूटर था फोली ओड्रमेटरी प्रोग्रामेबल था लेकिन लिएक्ट्वलि हुआ क्या किर बिपेटेंट जो है उसी समय काम चला था ऩिया याक का भी भी एटेन्याक का भी फूर्स पूचेंगे एनियाक का भी काम चला था ठीक है यह बात है 1943 के आसपास 1943 के आसपास इसको एन्याक को पेटेंट राइट मिल गया अब पेटेंट राइट जब मिल गया तो यही पहला कंप्यूटर बोला जाएगा फर्स्ट डिजिटल प्रोगामेबल जनल परपस कंप्यूटर आपका एनियाक हो गया और हर जगह अगर आपसे question पूछे तो आप किसको कहोगे जो patent 1943 में यह बनके तयार हो गया लेकिन 37 में ही patent एंटे सॉप बेरी computer को नहीं मिला इसको मिल गया एनियाक को मिल गया किसी बिवाद कर दी हैं सब दोनों आजकाल जानते ही हो कुछी invent होता है तो एक दूसरे को claim करने लगते हैं उसी कारण जजज साहाब ने भाई साहब इनको patent नहीं दिया इनको दे दिया बाद में इसका आगे चलके 1973 में बात है 1943 में इसको मिल गया कि भाई एनियाक पहला डिश्टल प्रोगामेवल जनरल परपस computer होगा लेकिन 1973 की बात है 1973 में court में फिर से ये case open हुआ और कहा गया कि एनियाक जो आप हो वो आपने antis of Barry computer का copy किया है आपका patent ऐसे नहीं बोला जा सकता वो court ने उस चीज को सुधार किया मगर आपको answer सुधार पे नहीं जाना है बस वो patent पे सुधार हुआ कि आपने आपका genuine नहीं है ये जो एनियाक computer आपने बनाया है वो आपका special नहीं है genuine नहीं है आपने antis of Barry वाले का क्या किया है copy किया उसी को आगे किया है ठीक है तो उसमें 1973 में court ने फिर से reopen करके उस patent पर काम किया लेकिन पहला अगर आपसे पूछे तो patent के आपर एनियाक ही पहला first digital programable general purpose computer आपका होगा चलो एक ताजीने एनियाक को हाँ एनियाक को ही बोलेंगे electronics numerical integrator and calculator यही इसका full form है तो जो मैंने आपसे पूछा था सभी को आता तो है computer तब कहें डरते हो तुम लोग कि computer नहीं आता है इतने में जानते हो कितने प्रश्ण तुमने कर लिया एक एनियाक का कर लिया एक चाल्स बैबेज वाला कर लिया एक modern father of computer कर लिया एक ancient calculating machine का कर लिया तो काफी प्रश्ण आपके यहां से तयार हो गए है अच्छा इतना सब जानते हो तो यह भी जहां बता दो कि एनियाक को क कि जल्दी से बताओ कि फूल फॉर्म लिख दे हैं ठीक है इसका बताओ कौन थे साइंटिस बाई देख दो लोग थे 1947 यह लिखा है जॉन मोसले एंड एसकार्ड ठीक है दो नाम याद रखना जॉन मोसली एंड एसकार्ड यह दो लोगों ने फॉल फॉर्म यह लो लो बच्चे ने लिखा तो है electronics numerical integrator and calculator integrated calculator integrator करो या integrated कर लो integrated calculator इन्टिग्रेटर, integrated प्रेस प्र य्सकार्ड यहां फॉरा नाम प्रेस प्रेस्कार्ड था जोन मोसले एंड प्रेस प्र एसकार्ट इंटीग्रेटर इंटीग्रेटर ही लिखना इंटीग्रेटर ना लिखना ठीक है मिलता यही है electronics numerical integrator calculator ठीक है जॉन मौसले एंट इसकार्ट है पहला electronics digital computer इसी को माना गया और मार्केट में काफी बिका भी है ठीक है चलो यहां हम लिखा भी है अब हम लोग आते हैं तोरा सा generation of computer पर time तो हो गया क्या generation of computer कल discuss किया जाएगा क्या हुआ सर आपने जो जो भी पढ़ा है वो मैंने पहली बार पढ़ रहे हूँ अच्छा humanity student हो कोई बात नहीं अंसिका जी देखो अभी जितना मैंने पढ़ाया उसमें से मैं प्रश्न बता दे रहा हूँ क्या क्या प्रश्न पूछा गया है कई कई डिफरेंट इग्जामों में generation discussion कल किया जाएगा पांच generation है कल generation पे भी discussion हो जाएगा और architecture नहीं हो पाएगा आर्किटेक्चर के बेसिक चीज़े मैं बता दूँगा आर्किटेक्चर उसके अगली क्लास में होगा कंप्यूटर नहीं कैलकुलेटर होगा पहले कैलकुलेटर ही सब बनता था कैलकुलेशन के लिए ही बनाया गया था इन्याक कभी अविसकार किसलिए होता साइंटिफिक कैलकुलेशन को कैलकुलेट करने के लिए वह भाए था तो कैलकुलेटर ही होगा कंप्यूटर नहीं होगा ठीक है तो अभी ध्यान रखो सबसे पहला प्रशन जो पूछेगा एन्याक कैलकुलेटिंग मसीन तो अभी कस दोगे ठीक है फादर फादर आफ कंप्यूटर चार्स बेबेस फादर आफ मॉडरन कंप्यूटर एलन ट्यूरी ठीक है इस बात को जाने है पंच कार्ड कभी यूज हुआ ठीक है तो वह आप कहोगे जेकोएड लूम की जो लूम मरसीन थी उसमें यूज किया गया था पंच कार्ड ठीक है एस इंपूड था वह एक क्या है इंपूड कार्ड है जिसमें कोई इंपूड आपको डाल के दिया जाता है मसीन को ठीक उसके बाद से अगर आपसे पूछता है तो एक प्रस्ण ये भी बना है exam में कि हमेरिका के इस सो नब्च जणगर्णा थी किस मसीन का रभू कही ते promotions नामfilm का ठिप ऑला से बसक्दम के नाम जाना जाने लागा उनल्राम से पिल्पाब से नामसे महते लाइडNER । ठीक है यह सब में कोश्चन है अगर एक्जाम में दोनों आ जाया तो एनियाक ही होगा भाई इसमें कोई समझाओता नहीं ठीक है समझाओता कोई नहीं होगा एनियाक कोई ही पहला डिजिटल जनरल प्रपस कंप्यूटर आपको मानना है चलो समझ में आ गया तो यह जनरल से क्वेश्चन है इसके नोट्स आपको लगा दिये जाएंगे आप लोग पढ़े लेना कल हम लोग डिसकस करेंगे जनरेशन पर ठीक है कल का डिसकसन होगा जनरेशन आफ कंप्यूटर और जनरेशन में हम जिन पाइंट पर बात करेंगे कि उसमें क्या क्या हार्डवेर यूज हुएं software purpose से क्या use हुआ physical appearance क्या था उसका और उसके application क्या थे और example पे खासकर आपसे पहले generation से जो प्रस्ण बनता है generation से कि पहला generation किस device पर depend था ठीक है यही सी प्रकार के प्रस्ण बनते हैं और कुछ example जो बनाए गए उस समय पहले generation में और generation की हर जगह आपके खासकर में बाते बता दे रहा हूं कि जो year मिलते हैं अलग-अलग किताबों में अलग-अलग मिलता है कोई 1940 से 1950 मानता है कोई 46 से 56 मानता है तो अलग-अलग है मैं अधम authentic आपको बताऊंगा उसके लिए परसान मत होना अभी कोई समस्या कोई परसानी कोई दिक्कत कोई दुख कोई दर्द जो भी हो पुझे बता दो फिर चलते हैं हम लोग कोई दुख कोई दर्द कोई समस्या मेरे बच्चो मेरे प्यारे बच्चो जल्दी बताओ अभी तक समझ में आया जितना पढ़ाया मैं सिर्फ question oriented पढ़ा रहा हूँ आपको उसका operation नहीं पढ़ा रहा हूँ जितने भी device पढ़ाया उसके operation पढ़ाने लगे हो तो 6 माइना operation पढ़ाने में लग जाएगा चले बहुत बढ़िया मंजुल जी आप सभी का भाई बहुत बहुत धन्यवाद हाँ डेली होगी इसी टाइम सभी लोग जरूर आना class में continuous जरूर बने रहाना तब मज़ा आएगा बहुत मज़ा आएगा जबरदस्त मज़ा आएगा typing कुछ समझ मैंने आरे इंगलीस typing में क्या समझना धर्यादर मारते जाओ इंगलीस typing तो अराम से हो जाएगे इंगलीस typing मैं बता तो रहाँ 15 दिन में तुम स्पीड ला दोगे टाइन टेबल मिर्तुंजे जी संडे को आपको अपलोड कर दिया जाएगा अभी ये जान लो कि संडे तक मुझे ही आप लोग मिलोगे मही आठ बजे आप से मिलूँगा ठीक है तो हमारा और आपका मुलाकात रात्री आठ बजे चले बहुत अच्छे से समझ में आया दे देंगे सब कुछ दे देंगे ठीक है अभी क्लास होने वाली है आप सभी से में बिदा चाहता हूँ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद इतना प्यार और स्ने देने के लिए हम आपका बोर्बाबाम एंट गए हम कोता रात्री आपी iPhone 1 हमोग टक विल खिल क्यों देने की कोगा आप । झाल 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 झाल